हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम पढ़ रहे हैं रसशास्त्र का दूसरा यूनिट जो कि है परिभाषा प्रकरण। तो उसमें पहला पॉइंट है आवाप, निर्वाप, ढालन वगैरह। तो इनको बारे में जानेंगे कि क्या होते हैं आवाप, क्या होते हैं निर्वाप वगैरह। तो पहला पॉइंट है आवाप। तो आवाप क्या होता है कि किसी भी पिघलने वाली धातु को, है ना, कोई भी जो ऐसा धातु है जो पिघल सके, उसको पिघलाकर उसमें किसी अन्य द्रव्य का प्रक्षेप डालने को आवाप कहते हैं। प्रक्षेप मतलब चूर्ण। तो किसी भी ऐसा धातु जो पिघल जाए और पिघल जब पिघल वो पिघल जाए, पिघलने के बाद उस पर किसी अन्य द्रव्य का चूर्ण डालने, इस तरह से चूर्ण डालने की क्रिया को ही आवाप कहते हैं। तो इसे कहते हैं आवाप। और सेकंड है, इसी को ही दूसरा दूसरे नाम से जानते हैं प्रतिवाप। फिर इसका दूसरा पॉइंट बात करें निर्वाप के बारे में। तो निर्वाप क्या होता है कि किसी भी लोहा, ताम्र आदि धातु को अग्नि में क्या करेंगे, तपाएंगे। तब जाए तब जाने के बाद क्या करेंगे, उसको जल, क्वाथ, दुग्ध किसी भी अन्य आदि द्रव्य द्रव्य में बुझाने की क्रिया को निर्वाप कहते हैं। ठीक है, जैसे कि ये ये कोई धातु है, ठोस धातु है, इसको हमने क्या किया, सरसी से हमने इसको पकड़ के जलाया, इसको रक्त तप्त कर लिया। रक्त तप्त करने के बाद इसको इस जल में, ये जो पात्र है, पात्र के अंदर जल भरा हुआ है, तो इसके अंदर हमने इसको बुझा रहा है। तो इस बुझाने की क्रिया को क्या बोलते हैं, निर्वाप। ठीक है, तो इसको निषेक और स्नपन भी कहते हैं। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं ढालन क्या होता है। तो ढालन क्या है कि किसी भी लोहा, ताम्र, सोना आदि मतलब स्वर्ण आदि धातु को पिघलाकर उसको किसी भी द्रव में डालने की क्रिया को ढालन कहते हैं। तो ढालन और निर्वाप, तो इन दोनों में सिर्फ यही अंतर होता है कि जो निर्वाप होता है उसमें कोई धातु होता है, धातु को सिर्फ क्या करेंगे, तप्त, रक्त तप्त करेंगे, मतलब सिर्फ उसको गर्म करेंगे। ठीक है, अग्नि में उसको तपाएंगे सिर्फ। और ढालन में क्या करेंगे, इसमें उसको द्रवीभूत करते हैं, उसको द्रव कर देते हैं, उसको पिघला देते हैं, इसको द्रव के रूप में पानी में बुझाते हैं। और इसमें क्या करते हैं, जो दो द्रव्य होता है, जो द्रव्य होता है जब वो पूरी तरह से पिघल जाए, पिघलने के बाद फिर उसको डालने की, इस तरह से ऐसे ये पात्र है, पात्र के अंदर हमने कोई धातु लिखा है वो पूरी तरह से पिघल गया है। पिघलने के बाद फिर उसे किसी जल के पात्र में या दुग्ध आदि के पात्र में, क्वाथ आदि के पात्र में हम इस तरह से गिराने, इस तरह से डा, डालने की क्रिया को ढालन कहते हैं। फिर उसके बाद आते हैं भावना। तो भावना क्या होता है, तो क्या है, धातु आदि किसी भी औषध के चूर्ण को द्रव पदार्थ के साथ खल में मर्दन करके सुखाने की क्रिया को भावना कहते हैं। क्या कहते हैं, धातु रहेंगे, धातु के साथ कोई भी औषध का चूर्ण होगा, उसको क्या करेंगे, खल में मर्दन करेंगे, दोनों को एक साथ मर्दन करने के बाद हम उसको सुखा देंगे। तो सुखाने की क्रिया को ही भावना कहते हैं। ठीक है, और जारणा किसे कहते हैं, तो जारणा क्या है कि स्वर्ण लोह धातु को, है ना, ये जो कुछ धातु हैं, धातु को पारद में मिलाकर जीर्ण कर देने की क्रिया को जारणा कहते हैं। स्वर्ण, लोह आदि धातु को पारद में मिलाकर जीर्ण कर देने की क्रिया को जारणा कहते हैं। हम इसको इस तरह से जीर्ण करेंगे कि एक दूसरे में समाहित हो जाए, उनको किसी भी तरह से अलग न किया जाए, किसी भी क्रिया के द्वारा, गालन, पातन आदि क्रियाओं के द्वारा अलग ना किया जा सके, उन्हें ही जारण कहते हैं।